नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 37 इयर्स है और ये जो भारत की नवरत्न कंपनियां कंपनियां हैं उसमें से एक में ये काम कर रहे हैं। अब इनके तीन चार फोटो मिलाकर इस पाम का एनालिसिस करना पड़ेगा, क्योंकि अलग-अलग चीज़ें अलग-अलग पाम पर शो हो रही है, यानी एक पाम में सारी, एक फोटोग्राफी में सारी चीज़ें शो नहीं हो रही है। जिस किसी व्यक्ति के हाथ में इस तरह की सीधी रेखा हो तो ऐसे लोग बहुत ज़्यादा समझदार होते और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी मिलती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ते। ये पाम एक तरह से रेक्टेंगल भी है और यहाँ से चौड़ाई कम है, यहाँ से चौड़ाई ज़्यादा है। तो ऐसे लोग या तो जॉब करते या पार्टनरशिप बिजनेस करते। और जब रेक्टेंगल पाम होता है तो कहीं ना कहीं आप बोलने की कला, कला में, यानी सेल्स फील्ड हो, मार्केटिंग फील्ड हो, उसमें बहुत अच्छा काम कर पाते हो, ऐसा भी देखा गया है। और चौड़ा भी है तो व्यक्ति मेहनती भी होता है। फर्स्ट फैलेंज काफ़ी नुकीला है तो ये प्लस पॉइंट है, काम के प्रति अच्छी खासी धगस होती है, यानी इच्छा शक्ति होती है। सेकंड फैलेंज भी व्यवस्थित है, जहाँ लॉजिक की ज़रूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ किया, जहाँ चुप रहने की ज़रूरत है वहाँ चुप रहे। इनके फैलेंज काफ़ी आकर्षित है, एक तरह से बिजनेस पर्सन के होते इस तरह के फैलेंज है, तो ये प्लस पॉइंट है। और थोड़े से मोटे भी है और अंदरूनी मंगल अच्छा होने के कारण शरीर में ऊर्जा अच्छी खासी रहेगी। सूर्य की उंगली बड़ी है तो व्यक्ति में हिम्मती स्वभाव होता है और ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंच रही है, तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति कमज़ोर होता है। बुध पर्वत को यहाँ पर देखें तो बहुत सारी लाइन है, एक, दो, तीन, चार और सारी बड़ी है, यानी ये संपन्नता तो जीवन में पा ही लेंगे। पहली चीज, ज़्यादा लाइनें होती है तो व्यक्ति सेवाभावी भी होता है, सुंदर भी होता है, वाणी मीठी होती है, ये सारे गुण तो मिलते ही है। पर यहाँ से ये दबा है, इस तरह का दबा क्षेत्र हो तो व्यक्ति अपने मन की बात नहीं कर पाता, चाहे कार्य क्षेत्र की मीटिंग में हो, चाहे परिवार में बैठा हो, कहीं ना कहीं वहां से निकलने के बाद याद आता है कि मुझे ये चीज़ बोलनी थी, ये रह गई। और ये पार्ट जब उभार होता है तो व्यक्ति कहीं ना कहीं नाम के प्रति ज़्यादा जिज्ञासा रखता है, यानी छोटा भी काम करे तो उसे नाम की पड़ी रहती है। तो ये एक पॉइंट है। यहाँ पर सनलाइन भी इनकी अच्छी खासी चल रही है, एक यहाँ से निकली, यहाँ स्टॉप हुई, यहाँ से निकली, यहाँ स्टॉप हो रही है, दूसरी ओर है कंटिन्यू, यानी व्यक्ति की कंफर्टेबल इनकम होती है। एक चीज़ ये।
यहाँ पर शुक्र वलय भी बना हुआ है। ऐसे लोग जन्म लेते ही परिवार संपन्न बनता है और जहाँ आम इंसान एक हज़ार कमाता है, वहाँ ये लोग लाखों कमाते हैं। कंप्लीट शुक्र वलय है और सनलाइन होने के कारण व्यक्ति व्यवस्थित इनकम करता है। यहाँ पर एपेक्स साइन भी बनी हुई है तो सूर्य की शक्ति को बढ़ाता है, यानी यश, ये सारी चीज़ें इनको आसानी से प्राप्त होगी। यहाँ विद्या रेखा भी है, व्यक्ति को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है और लोग इनको पूछ पूछ कर काम करते हैं और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी ज़्यादा लोग पूछ पूछ कर काम करेंगे इनसे। और ये लाइन भी व्यक्ति को सफलता दिलाने में बड़ा योगदान देती है। यहाँ पर एक स्क्वायर साइन दिख रही है, पुश्तैनी जमीन जायदाद की ओर इशारा करती है व्यक्ति की, और इनकी अमुक जो थोड़ी सी लाइन है वो सूर्य पर्वत की ओर भी जा रही है। तो मैंने इनको पूछा था क्या विदेश से संबंध है, तो इन्होंने कहा कि मैं कई बार, अब कई बार शब्द यूज किया या वो मुझे याद नहीं, पर ट्रेनिंग के लिए ये विदेश में जा चुके हैं। हो सकता है दो चार बार गए हो, क्योंकि इनके जीवन रेखा से भी एक लाइन निकलकर चंद्र पर्वत की ओर जा रही है। इनका चंद्र पर्वत भी अच्छा है, तो हो न हो बुढ़ापे में इनका विदेश से संबंध आए जो सदा के लिए जा सकते हैं वहां पर, ऐसा संकेत यहां पर दिख रहा है इनके हाथ में। और शनि पर्वत व्यवस्थित है तो व्यक्ति को आलस क्या होता पता ही नहीं होता, और कंटिन्यू फेट लाइन है तो बुढ़ापे तक इनकम जीवन में आती रहेगी। अब जो पूरा फोटोग्राफ था उसमें इनका जुपिटर माउंट व्यवस्थित लग रहा था, पर इस फोटोग्राफ में यहाँ पर उभार लग रहा है। अगर इस फोटोग्राफ के हिसाब से इस तरह का उभार होगा तो व्यक्ति के जीवन में पारिवारिक और सांसारिक समस्याएं रहती है, और ये रहेगा तो मैं इसका उपाय दे दूंगा इनको। यहाँ पर एक लाइन और छोटी-छोटी दूसरी और लाइनें चल रही है, मल्टीपल इनकम शो करती है। पामिस्ट्री एस्ट्रोलॉजी में व्यक्ति का ध्यान जाता है, धार्मिकता आती है और सेवाभावी बनते व्यक्ति, तो ये एक प्लस पॉइंट है इनके हाथ में। और इन लाइनों को दूसरे फोटोग्राफ में भी देखने की कोशिश करेंगे क्योंकि यहाँ पर इतनी स्पष्टता से नहीं आया। अब इनके दूसरे फोटोग्राफ पर चलते हैं। इस फोटोग्राफ में भी देखिए जुपिटर माउंट डिस्टर्ब लग रहा है यहाँ से, पर इसके पास वाले फोटोग्राफ में डिस्टर्ब नहीं, एक लाइन दो लाइन ऑलरेडी लाइन है, यानी मल्टीपल इनकम के सोर्स इनके पास क्रिएट होते रहेंगे। तो ये एक प्लस पॉइंट है।
अब अंदरूनी मंगल देखे तो थोड़ी लाइनें ज़्यादा होने के कारण व्यक्ति चिंतित रहता है। ये लाइनें व्यक्ति को चिंता का भाव देती है, हमेशा चिंतित रहता है। आज अच्छा हुआ तो कल खराब तो नहीं हो जाएगा, कुछ खराब हुआ तो इससे ज़्यादा तो खराब नहीं होगा, इस तरह की चिंता सताती रहती है। और इसका इलाज है भोलेनाथ के मंदिर पर जल चढ़ाना और मेडिटेशन करना। और अंदरूनी मंगल अच्छा है तो शरीर की ऊर्जा व्यक्ति में अच्छी रहती है। भारी मंगल पर बहुत सारी लाइनें दिख रही है। जब इतनी लाइनें हो तो व्यक्ति को पुलिस स्टेशन और कोर्ट के दर्शन करने ही पड़ते हैं। अब पर्सनल लाइन में जब इसमें से कोई एक आध रेखा भी शाइन करती है तब पर्सनल लाइन में लाइफ में प्रॉब्लम आती है, नहीं तो किसी और के लिए आपको ये कार्य करना पड़ता है। पर बाहरी मंगल बहुत अच्छा है तो जब किसी से मिलेंगे तो एनर्जी के साथ मिलेंगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करेगा। अब इस पाम में देखें तो चंद्र पर्वत अति अच्छा उभार लिया हुआ है। इनको हंड्रेड परसेंट पानी अच्छा लगता होगा, दूध से बनी वस्तुएं अच्छी लगती होगी। अब दूध से बनी वस्तुएं बहुत सारी है तो ज़रूरी नहीं कि व्यक्ति को सारी चीज़ें अच्छी लगे, दो चार चीज़ें उसमें से बहुत टेस्ट से व्यक्ति खाता है। अच्छे परचेसर होते हैं, प्लस नई नई चीज़ें करने का शौक होता है, रिफाइंड सोच होती है और व्यक्ति का विदेश से संबंध आता ही है। सेकंड चीज़, यहाँ पर इनकी जीवन रेखा से चलने वाली रेखा भी है। इस तरह की रेखा हो तो व्यक्ति का जाना आना विदेश में या सेटल भी होना चाहे तो हो सकता है व्यक्ति। मनी ट्रायंगल भी देखे तो काफ़ी बड़ा है, पर बहुत सारी बुध रेखा है। तो जब ये कंडीशन होती है तो कहीं ना कहीं ओपन होता है, यानी खर्च का पैमाना ज़्यादा रहता है व्यक्ति के पास। ये इतना पैक है, ये मनी ट्रायंगल पैक है, पर उसके बाद का जो बड़ा वाला बन रहा है वो बहुत सारी बुध रेखा है। तो ऐसे लोगों को एसिडिटी से रिलेटेड इश्यू भी रहता है जीवन में। बाकी चंद्र पर्वत पर कोई माइनस पॉइंट शो नहीं हो रहा है, ट्रैवल लाइनें जरूर है, ये व्यक्ति को ट्रैवल कराती है, इसके अलावा कोई माइनस पॉइंट नहीं है। शुक्र पर्वत भी जैसा चाहिए वैसा है, एक व्यवस्थित शुक्र पर्वत है, तो व्यक्ति कपड़े अच्छे पहनता है, व्यवस्थित रहता है, खुद का प्रेजेंटेशन अच्छा रखता है, गर्मी पसंद नहीं आती ऐसे लोगों को, और पैसा कमाने का शौक भी रहता है और पैसा कमाते भी है। अब इनकी हृदय रेखा देखे तो हृदय रेखा से दो, एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, इस तरह से जब निकलती है तो ये चार लाभ दिखाती है। ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है। जो भी कार्य करता है वहाँ पर मैनेजरियल पोस्ट या उससे ऊपर की पोस्ट मिलती है।
सरकारी लाभ और पॉलिटिकल लाभ। अब हो सकता है इनको दो लाभ मिल चुके हो, ऊपर की पोस्ट भी मिल गई हो, मैनेजरियल पोस्ट, और सरकारी लाभ तो ऑलरेडी ये प्राप्त कर चुके हैं। कई लोगों को चारों बेनिफिट मिलती है, किसी को तीन, किसी को दो और किसी को एक। अब ये जो हृदय रेखा है ये शनि क्षेत्र से ही निकल रही है और इस तरह से आगे बढ़ रही है, और जैसे जैसे उम्र बढ़ रही है वैसे डार्क होती है। और यहाँ पर एक दो लाइनें नीचे चल रही है, माँ बाप का ख्याल रखने वाले, और ये ऊपर जाती है, ये फ्लट लाइन है। ये होने पर अगर व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। अब ये हृदय रेखा जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी ये लगभग इस पार्ट से डार्क हो रही है, यानी पचास के आसपास से जिम्मेदारियां और ज़्यादा आ जाएगी इनके जीवन में, क्योंकि डार्क हो रही है। उसके पहले एक दो लाइनें नीचे की तरफ चल रही है, ये सेवाभावी स्वभाव शो करता है, यानी मित्रों को या सगे संबंधियों को पैसा देते और वो पैसा वापस नहीं आता। अब माइंड लाइन पर अगर देखें तो जुपिटर से स्टार्ट हो रही है तो व्यक्ति महत्वाकांक्षी तो होता ही है, पर साथ में महत्वाकांक्षा पूरी भी करता है। अब इस माइंड लाइन पर दो जगह पर प्रॉब्लम दिख रहा है। एक ये यव साइन अगर होगी तो इनका जो 30 से लेकर 32 का पीरियड गया होगा वो बहुत खराब गया होगा, आर्थिक और सामाजिक रूप से काफ़ी डिस्टर्ब रहे होंगे। ये दो साल के पीरियड में, दो या ढाई साल के पीरियड में डिस्टर्ब रहे होंगे। और उसके बाद यहाँ पर एक 37 के आसपास एक ब्रेक है माइंड लाइन पर। ये जब कंडीशन होती है तो व्यक्ति इसके बाद सीरियस बनना चालू होता है, उसके पहले सीरियस नहीं होता जब ब्रेक होता है तो। और उसके बाद ये माइंड लाइन अच्छी खासी चलकर लंबी सी जा रही है। हाँ, धीरे धीरे ये धार्मिक बनेंगे और घर में किसी एक व्यक्ति को ज़्यादा बोल बोल करेंगे, इमेजिनेशन पावर बढ़ जाएगा इनका। ये सारे प्लस पॉइंट इनको मिलते रहेंगे। अब इनकी राहु रेखा के लिए हम और एक फोटोग्राफ्स है उसका यूज़ करते हैं। इनके जीवन में देखें तो एक लगभग 26 के आसपास राहु रेखा दिख रही है, एक 28 के आसपास दिख रही है, एक 31 के आसपास दिख रही है, एक 35 के आसपास दिख रही है, एक 37 के आसपास दिख रही है, और एक बयालीस के आसपास राहु रेखा भी है और ऑफशूट भी है। अब इनको इस पीरियड तक धन रेखा साथ नहीं दे रही है, पर ऑफशूट है तो इनको कोई ना कोई उच्च पद प्राप्त होगा या कोई ना कोई सफलता मिलेगी या कोई प्रॉपर्टी खरीदेंगे, कोई ना कोई ऐसी चीज होगी। उसके बाद एक 44 में भी ऑफशूट है। उसके बाद 45 में एक छोटी सी राहु रेखा है, एक 47 में है, एक 48 में है। इतनी राहु रेखा इनको जीवन में परेशान करेगी। और ये अच्छी खासी लाइन चंद्र पर्वत की ओर जा रही है और ये लाइन सीधी चलकर आगे तक जा रही है। तो कंटिन्यू छोटी राहु रेखाएं इनको डिस्टर्ब कर ही रही है लाइफ में कंटिन्यू। तो रुकावटें इनके जीवन में किसी न किसी तौर पर आती रहेगी, चाहे दो महीने के लिए आओ, चार महीने के लिए आओ, आएगी जरूर। और दो ऑफशूट है, उनका बेनिफिट भी मिलेगा। अब धन रेखा को देखें इनके, तो धन रेखा पर यहाँ पर इन, इनके जीवन में कोई ना कोई बदलाव आया होगा छत्तीस के आसपास। उसके पहले एक दो कट ऑलरेडी चल ही रहे। ये जब कट होते हैं, एक अट्ठाईस के आसपास है, एक तीस इकतीस के आसपास है, एक तैंतीस चौंतीस के आसपास है, इस तरह से कोई ना कोई खर्च शो होता है। और यहाँ से इनके जीवन में बदलाव आया, छत्तीस के आसपास बदलाव आया इनके जीवन में। यहाँ पर हंड्रेड परसेंट कोई ना कोई स्क्वायर साइन होगी, क्योंकि स्क्वायर साइन में ही छत्तीस में कोई ना कोई इनके जीवन में बदलाव आया होगा, ये स्क्वायर साइन के कारण। और अथॉरिटी पोजीशन इनको हो सकता है कोई अच्छी वाली मिली हो। और यहाँ तक ये धन रेखा डिस्टर्ब है और ये पीरियड होगा इनके उम्र का लगभग फोर्टी या फोर्टी वन तक। इस फोटोग्राफ के हिसाब से फोर्टी या फोर्टी वन तक इनके जीवन में यह धन रेखा डिस्टर्ब है। और उसमें भी देखें तो बहुत सारे कट, एक एक कट ये लग रहा है, ये लगभग थर्टी एट के आसपास या थर्ट साढ़े अड़तीस के आसपास इनको कट लगेगा। और एक कट लगभग फोर्टी वन के आसपास है, एक फोर्टी टू के आसपास है, एक कट फोर्टी फोर के आसपास है। ये कंटिन्यू कट लगेंगे इनको, यानी कोई ना कोई खर्च या ये आता रहेगा। और उसके बाद अब ये जिस तरह की धन रेखा है, यहाँ पर इनको आसपास के लोगों का सहयोग नहीं मिलेगा। जो इनके कलीग्स हो गए उसमें से ही इनके पीछे विरोध में आएंगे अगर ये सूजन भरी होगी तो। पर अगर ओवरराइट है तो बंधन लगेगा, ऐसा लगेगा जैसे किसी ने जकड़ के रखा है इनको, इस तरह की फीलिंग आएगी और इसका कोई उपाय नहीं है।
ये इस तरह से डिस्टर्बेंस आपके जीवन में चलेगा। लगभग 44 तक आप छोटी मोटी कठिनाइयों का सामना करते रहोगे। और उसी पीरियड में आपको एक 42 के आसपास ऑफशूट भी मिल रहा है, तो कोई सफलता भी आपको मिलेगी। एक 44 में भी एक छोटा ऑफशूट है। ये सारी झंझटों में भी, क्योंकि वो ऑफशूट देखकर ही लग रहा है कहीं ना कहीं सूजन भरी रेखा नहीं लग रही है। हाँ, दूसरे फोटोग्राफ में ये ओवर राइट जैसी लग रही है, ऐसा लगता होगा जैसे किसी ने जकड़ के रखा है। और राहु रेखा जब काटती है तो कोई ना कोई नुकसान जरूर देती है, कोई ना कोई रुकावटें आती है। तो दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। पर इसके बाद ये लगभग 44 तक इनके जीवन में तकलीफ दिख रही है। अभी ये 37 है, तो कहीं ना कहीं जो नदी का पानी सामने की तरफ आता है और हम सामने तैरने जाते हैं, वैसी कंडीशन होती है जीवन में। खर्च अधिक रहता है, रुकावटें फील होती है, हमारे लोग हमारे विरोधी बन जाते हैं, एक्सपेंस हाई हो जाता, पता नहीं चलता कहाँ से एक्सपेंस हो रहा है। ये सारी चीज़ें व्यक्ति के, और उसके बाद अच्छी खासी फेट लाइन आगे चल रही है। और यहाँ से एक और व्यवसाय आपका चालू होगा, इनकम का स्रोत क्रिएट होगा। ये लगभग 40 के आसपास या 41 के आसपास एक और इनकम का स्रोत तैयार होगा आपके। और यहाँ पर एंड तक ये रेखा मैं ऊपर की देख चुका हूँ, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, अच्छी खासी रेखा ऊपर तक जा रही है। तो ऐसी कोई तकलीफ आपको बुढ़ापे में है नहीं। हाँ, एक दो सीधे कट है, वो भी मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये जब थोड़े से कट लगते हैं उस समय कोई ना कोई आर्थिक नुकसान हमें जाता है। एक लगभग 58 के आसपास है, एक 60 के आसपास, 62 के आसपास है। बाकी कंटिन्यू फेट लाइन है सूर्य पर्वत की ओर देख रही है। तो हो ना हो बुढ़ापे में आपको विदेश से धन प्राप्ति के योग आपके जीवन में दिख रहे। और इस इस फोटोग्राफ में भी देखें तो यहाँ तक ये डिस्टर्बेंस है ही है। और ये 36 से पार्ट चालू हुआ और ये अप टू 44 तक आपको कठिनाई वाला समय है किसी न किसी तरह। और उसके बाद एकदम फ्रीनेस महसूस करोगे एकदम। और ये एक व्यवसाय चालू होगा आपका, या कोई ना कोई इनकम का स्रोत चालू होगा। ये लगभग उम्र 39-40 के आसपास एक और कोई ना कोई इनकम का स्रोत जीवन में क्रिएट होगा, जो एक दो साल कमज़ोर चलेगा, पर एक दो साल ढाई साल के बाद वो रफ्तार से इनकम देगा। और उस पर भी एक कट आएगा, ये लगभग वो कट होगा 47 के आसपास। तो ये चीज़ आपके हाथ में दिख रही है। आशा रखता हूँ आपके सभी प्रश्नों के जवाब आपको मिल गए होंगे। और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।